हेलो गाइस, मेरा नाम है रामकेश राव और आप देख रहे हैं hotel knowledge डॉट कॉम। तो फ्रेंड्स, जिस तरह से मेरे लास्ट वीडियो में मैंने जो लास्ट वीडियो बनाया था उसमें होटल से रिलेटेड काफ़ी सारे नॉलेजेबल वीडियो था और इस तरह से आने वाला जो वीडियो होगा वो भी मेरा होटल रिलेटेड काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो होगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगा। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी नॉलेजेबल है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए जिससे कि आपको सारा नॉलेज मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel hotel knowledge dot com में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के बारे में, बहुत ही नॉलेजेबल टॉपिक्स के बारे में, वो है interview tips. फ्रेंड्स, जिस तरह से हम जानते हैं कि interview का हमारे लाइफ में, हमारे सक्सेस में बहुत बड़ा रोल होता है। अगर हमें interview क्रैक करना है तो कुछ पॉइंट्स को, कुछ ध्यान, कुछ चीज़ों को ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स, हम आज उन्हीं पॉइंट्स पे डिस्कस करेंगे कि interview क्रैक करने के लिए किन किन बातों पे हमें ध्यान देना पड़ता है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो interview फेस करने के लिए या interview में अटेंड करने जाने से पहले हमें सबसे पहला पॉइंट है जो ध्यान देना पड़ता है वो है grooming. यानी कि हमें अपना अपना grooming बहुत ही अच्छा रखना चाहिए। interview जैसे हम देने जा रहे हैं, interview अटेंड करने जा रहे हैं, तो सबसे पहले हमें ये करना चाहिए कि हम अपना ग्रूम grooming पे ध्यान दें, हमने अपने आप को एक वेल ग्रूम करें, अपना पर्सनालिटी में थोड़ा सुधार लाएं, अपना पर्सनालिटी में थोड़ा इन्हांस लाएं, थोड़ा सा सुधार करें, बाल थोड़ा ठीक करें, छोटा छोटा थोड़ा बाल होना चाहिए, ड्रेसअप जो है वो बढ़िया होना चाहिए, फॉर्मल शर्ट होना चाहिए, प्लेन शर्ट होना चाहिए और लाइट कलर का हो तो बढ़िया रहता है। साथ ही साथ पैंट जो हमारा है वो डीप कलर का होना चाहिए, जैसे कि ब्लैक कलर हो सकता है या नेवी ब्लू कलर हो सकता है, थोड़ा डीप कलर बढ़िया होता है। साथ ही साथ दो जूता है फ्रेंड्स, वो हमारा फॉर्मल होना चाहिए। ब्लैक शूज सबसे ज़्यादा प्रीफर किया जाता है, तो ब्लैक शूज हो तो सबसे बेस्ट होता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स, हमें शेविंग कर लेना चाहिए, यानी कि जिससे कि एक आउटर अपीयरेंस होता है वो एक अच्छा लुक हो सके, तो शेविंग करके interview देने जाना चाहिए। साथ ही साथ हाथ जो नेल्स है वो छोटे छोटे कटे हुए होने चाहिए। तो इन सारे चीज़ों को ध्यान देना चाहिए interview अटेंड करने से पहले। फ्रेंड्स, सेकेंड पॉइंट है जिस पे ध्यान देना चाहिए वो है सेल्फ कॉन्फिडेंस। जब भी हम कोई interview अटेंड करने जा रहे हैं तो हमें अपना कॉन्फिडेंस एकदम हाई रखना चाहिए, अपना कॉन्फिडेंस का जो लेवल है उसे हाई रखना चाहिए। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, हमें अपना थॉट्स पॉजिटिव रखना चाहिए, अपना जो एटीट्यूड है वो पॉजिटिव रखना चाहिए। सोचना चाहिए कि भाई हम interview देने जा रहे हैं तो interview मेरा अच्छा जाएगा और हम दिखने में अच्छे लग रहे हैं। इस तरह से कुछ अच्छे थॉट्स के साथ, अच्छे पॉजिटिव सोच के साथ interview देने जाना चाहिए। Interview के लिए एक सबसे बड़ा फैक्टर है और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है फेस का जो ग्लो है वो बना रहना चाहिए, स्माइलिंग होना चाहिए फेस में। यानी कि जब हम इंटरव्यूअर के पास अटेंड कर रहे हैं तो हमारा फेस जो है एकदम उसमें स्माइल होना चाहिए, बहुत ही ज़रूरी है। इससे हमारा एक हैप्पीनेस झलकना है, हमारा जो अपीयरेंस है वो बहुत ही अच्छा रहता है, हमारा लुकिंग जो है वो अच्छा रहता है, हमारा इम्प्रेशन अच्छा बनता है। फ्रेंड्स, अगला पॉइंट जो है interview के लिए वो बहुत ज़रूरी है कि हम थोड़ा मैच्योर लगे। मैच्योरिटी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है interview में। हमें maturity in terms of dress, dress up, यानी कि हमारा जो ड्रेसअप है उससे मैच्योरिटी झलकना चाहिए। हमारा जो वे ऑफ टॉकिंग है, हमारा जो बात करने का तरीका है उसमें मैच्योरिटी झलकना चाहिए। हमारे वॉकिंग स्टाइल जो है, हमारा जो बिहेवियर है, इन सभी में एक मैच्योरिटी दिखना चाहिए, ताकि जो सामने वाला जो interview इंटरव्यूअर है, जो हमको जो हमसे interview लेने वाला है, उसके मन में भी ये लगे कि भाई हाँ, एक ये जो कैंडिडेट है वो मैच्योर है और हम इसको सिलेक्ट कर सकते हैं अपने जॉब प्रोफाइल के लिए, ये फिट बैठ सकता है। तो इन चीज़ों को काफ़ी ध्यान रखा जाता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स, हमारा जो कम्युनिकेशन स्किल है, बात करने का जो तरीका है वो बढ़िया होना चाहिए। बेसिकली जैसा कि आजकल hotel industry में इंग्लिश का काफ़ी अच्छा ट्रेंड चला है, यानी कि ये ग्लोबल लैंग्वेज बन चुका है। इंडिया में भी अभी जहाँ कहीं भी आ, हम interview देने जाते हैं तो वहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो interview जो है मेन इंग्लिश में ही होता है, तो हमें इंग्लिश को थोड़ा इम्प्रूव करना चाहिए, अपना जो कम्युनिकेशन स्किल है उसको डेवलप करना चाहिए। हमारा हमारा जो बात करने का तरीका है वो अच्छा होना चाहिए, जो इंटरव्यूअर को एक अट्रैक्ट कर सके। साथ ही साथ friends, deep knowledge of the company और deep knowledge about the current company, जहाँ पे हम काम कर रहे हैं उस कंपनी के बारे में हमारा एक अच्छा नॉलेज होना चाहिए। जैसे उस कंपनी के आउटलेट्स के बारे में, उस कंपनी के बजट के बारे में, उस कंपनी के का जो है बिजनेस परफॉर्मेंस के बारे में, वहाँ के स्टाफ के बारे में और वहाँ का जो इन्वायरमेंट है, वर्किंग कल्चर है वहाँ के बारे में, उसके बारे में, इन सारे चीज़ों का अच्छा जानकारी होना चाहिए। क्योंकि इंटरव्यूअर हमारे प्रीवियस कंपनी या जहाँ पे हम काम कर रहे हैं वहाँ से रिलेटेड काफ़ी सारा क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो हमें अपने कंपनी जहाँ पे हम काम कर रहे हैं वहाँ से हर तरह का इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लेना चाहिए और हमें इसके लिए पहले से तैयार रहना चाहिए। साथ ही साथ फ्रेंड्स, जिस कंपनी के लिए जो हम interview देने जा रहे हैं हमें उस कंपनी के बारे में भी थोड़ा बहुत जानकारी होना चाहिए, क्योंकि इंटरव्यूअर्स जिस कंपनी के लिए वो सेलेक्ट करने वाला है उस कंपनी के बारे में भी कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो कैंडिडेट को पहले से इन क्वेश्चनों, इस, इस तरह का जो क्वेश्चंस है उसके लिए पहले से तैयार रहना चाहिए, पहले से तैयारी कर लेनी चाहिए। साथ ही साथ फ्रेंड्स, जो भी कैंडिडेट है वो जहां पर भी काम कर रहा है वहां का जिस पोजीशन में वो काम कर रहा है उस पोजीशन का जॉब डिस्क्रिप्शंस का नॉलेज अच्छी तरह से होना चाहिए, यानी कि good knowledge about the job description of the current position. मतलब जिस पोजीशन में वो जो प्रीवियस कंपनी में काम कर रहा है, प्रीवियस या प्रीवियस कंपनी में जो काम कर रहा था या करंट कंपनी में जो काम कर रहा है जिस पोजीशन पे, उस पोजीशन का जो जॉब प्रोफाइल है, जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, उसके बारे में अच्छा जानकारी होना चाहिए। साथ ही साथ there should be good knowledge about the applied profile और good knowledge about the applied position, यानी कि हम जिस पोजीशन के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं या जिस कंपनी, जिस पोजीशन के लिए रिक्रूटमेंट चल रहा है उस पोजीशन का जॉब डिस्क्रिप्शन यानी कि जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में भी अच्छी तरह से जानकारी हासिल कर लेना चाहिए। अच्छी तरह से उसके बारे में भी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, ये सारे जो पॉइंट्स हैं इन चीज़ों को interview के टाइम में ध्यान रखना पड़ता है। साथ ही साथ एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही कॉमन चीज़ है जो interview में जो 99% लगभग पूछा जाता है वो है सेल्फ इंट्रोडक्शन। तो हमें अपना इंट्रोडक्शन बहुत ही इफेक्टिव ढंग से बताने आना चाहिए, अपना इंट्रोडक्शन देने आना चाहिए। इसके साथ ही साथ कुछ कॉमन क्वेश्चंस होते हैं उसके लिए भी हमें पहले से तैयार रहना चाहिए, जैसे tell me about yourself, where do you want to see yourself within 5 year, Tell me about your strength, tell me about weakness, इस तरह का कुछ कॉमन क्वेश्चन होते हैं जो लगभग हर interview में पूछा जाता है। तो हमें इस, इस तरह के जितने भी कॉमन क्वेश्चन है उसके बारे में पहले से तैयारी कर लेना चाहिए और उसका आंसर भी हमें पहले से तैयारी कर लेना चाहिए। इससे क्या होता है कि इसे अगर उस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, हालांकि ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बट अगर तैयारी नहीं होता है तो हम जानते हुए भी उसे एक इफेक्टिव ढंग से आंसर नहीं दे पाते हैं। तो ये हमारे सिलेक्शन में, हमारे interview क्रैक करने में बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो इन सारे कॉमन क्वेश्चन की तैयारी हमें पहले से कर लेनी चाहिए। इस तरह से फ्रेंड्स, हम आने वाले वीडियोस में जितने भी कॉमन क्वेश्चंस हैं उसके बारे में जानेंगे। अराउंड ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो कॉमन क्वेश्चंस है जो हर interview में लगभग पूछा जाता है, तो वैसे क्वेश्चंस के बारे में हम जानेंगे। उसका बेस्ट आंसर को लेकर के मैं, अ, वीडियो लेके आने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, अब मेरे आने वाला वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये सारा वीडियोस जो है interview से रिलेटेड होगा और काफ़ी सारा अच्छा नॉलेजेबल वीडियो होगा। इसमें बेस्ट क्वेश्चंस रहेंगे और साथ ही साथ उनका आंसर रहेगा। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूं आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, साथ ही साथ सब्सक्राइब करिए और बेल बटन को जरूर प्रेस करिए, जिससे कि interview से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस और उसके बेस्ट आंसर्स जो, अ, आने वाले हैं, उनका जो मैं वीडियो बनाने वाला हूं वो वीडियो आप देख पाएँ, उसका उस उन वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वो वीडियो आप देख पाएँ। साथ ही साथ फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को ये लास्ट में बोलना चाहूँगा कि मेरे साथ वीडियो में बने रहने के लिए, मेरे चैनल में जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।